नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे दूरदर्शन के बेहद खास और लोकप्रिय कार्यक्रम Bihar-Bihan में।
नमस्कार दोस्तों,
मैं हूं राकेश।
और मैं हूं प्रज्ञा सिंह। अ, राकेश, अ, मैं प्रोग्राम शुरू करने के पहले कुछ बात शेयर करना चाहूँगी जो मेरे साथ हुई है।
बिल्कुल।
अ, कल मैं स्कूटी चला रही थी और एक राहगीर सामने से रोड क्रॉस कर रहे थे और पता है वो फ़ोन पे लगे हुए थे और मैं उनको बचाने के चक्कर में मेरी स्कूटी और मेरा एक्सीडेंट हो गया।
हम्म। अच्छा।
तो मैं बोलना चाहूँगी कि जो रोड क्रॉस करते हैं कितना खतरा है, जो आजकल मोबाइल चल रहा है और लोगों का ध्यान नहीं रहता है, तो कितना खतरनाक हो सकता है ये।
हम्म। जी बिल्कुल, ये आपने जो घटना बताई है वाकई में किसी के साथ भी घटित हो सकता है और ये बहुत बड़ी लापरवाही है सामने वाले लोगों की तरफ से, क्योंकि फ़ोन पर वो लगे रहते हैं।
बहुत बड़ी।
आप थी कल, आपकी जगह कल कोई और भी हो सकता है, अगर फैमिली मेंबर हो, वहाँ कोई बच्चा भी हो सकता है। तो सोचिए कितनी बड़ी दुर्घटना घट सकती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो वाकई में ऐसे लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है ताकि अपने के कारण ना वो दूसरों को चोट पहुंचाए और खुद को भी कम से कम सेफ रहें। कम से कम सड़कों पर बात करते समय तो आप फ़ोन का इस्तेमाल नहीं करें। तो कार्यक्रम का जो शुरुआत है वो हो चुका है और इसी के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि ज़िंदगी में खुश रहने के तो कई सारे तरीके होते हैं प्रज्ञा, और मैं ये बता दूं कि परिस्थितियां कई तरह की सामने आती है, लेकिन उन परिस्थितियों में खुश रहना और इसी के साथ साथ सबसे बड़ी बात जो ये है कि ज़िंदगी में कई तरह के फैसले भी होते हैं जो हमें लेने होते हैं, खुद लेने होते हैं, लेकिन जो दूसरों के ज़िंदगी से प्रभावित होकर फैसले लेते हैं, एक पॉजिटिव होता है और एक निगेटिव होता है, एक परिस्थिति होती है।
बिल्कुल। जी।
तो अपनी परिस्थितियों को देखते हुए खुद के फैसले लेना चाहिए, ना कि दूसरों को देखते हुए खुद उस फैसले में सहमति जतानी चाहिए। उससे होगा क्या कि आप ज़िंदगी भर दुखी रहेंगे और कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे। और जब बात रही फैसले की, तो फैसला आता है आत्मनिर्भरता से और आत्मविश्वास से, और आत्मविश्वास तभी आता है जब आपके मन में सुंदर सुंदर और अच्छे अच्छे विचार आएंगे। तो पहला सेगमेंट की शुरुआत हम करते हैं अच्छे विचारों से, और ये विचार ही है जो मैं हर सुबह रोज़ाना उठकर Bihar-Bihan में भी आते हैं और दर्शकों के समक्ष मुलाकात करते हैं और कई तरह की अच्छी बातें भी आपके साथ हम शेयर करते हैं। तो पहले सेगमेंट की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं आज का जो सेगमेंट है महात्मा गांधी के सुविचार में क्या कुछ हम सभी के लिए दिया हुआ है।
मनुष्य जितना ज्ञान में घुल गया हो उतना ही कर्म के रंग में रंग जाता है।
आज के हमारे जो खास मेहमान हैं, मैं आपको बता दूं कि इग्नू के इग्नू के वरीय क्षेत्रीय निदेशक हमारे बीच हैं Dr. Abhilash Nayak जी। बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आपका हमारे कार्यक्रम में आने के लिए।
नमस्कार सर।
नमस्कार दोस्तों।
तो इग्नू से जुड़े कई सारे सवाल करने हैं। तो पहला सवाल हमारा यही होगा कि जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि इग्नू से जुड़ना वाकई में बहुत ही बड़ी बात होती है। कई सारे विभिन्न काम को करते हुए आप अपनी शिक्षा को पूरा कर सकते हैं, डिग्री ले सकते हैं, उनके जीवन में बहुत ही बड़ा बदलाव शिक्षा के क्षेत्र में। तो आपसे जानना चाहेंगे किन उद्देश्यों के साथ इग्नू की स्थापना हुई और कितने वर्ष पूरे हो गए हैं और अभी किस तरह की जो कार्य प्रणाली है, इग्नू किस तरह से कार्य प्रणाली करता है लोगों को, युवाओं को शिक्षा देने के लिए।
धन्यवाद राकेश जी। आ, जैसे आप लोगों को पता है कि इग्नू को 1985 में पार्लियामेंट के एक अधिनियम के तहत उसको स्थापना की गई थी और इसका मुख्य उद्देश्य था कि लो, लोगों तक, लोगों के घर तक एजुकेशन को पहुंचा जाए, लोग माने शिक्षा को लोकतांत्रिकरण करना, मतलब डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन, वो सबसे बड़ा मकसद था इसका। सिर्फ दो प्रोग्राम को लेकर इग्नू को शुरू किया गया था। अभी हमारे पास 288 प्रोग्राम है, सर्टिफिकेट लेवल से लेके पीएचडी तक सारे तरह का प्रोग्राम दिए जाते हैं। ऐसे कोई ज्ञान का क्षेत्र नहीं है जिसमें इग्नू के कोई प्रोग्राम नहीं है, कोई कार्यक्रम नहीं है। और ये भारत का पहला विश्वविद्यालय है, मुक्त विश्वविद्यालय है, जिसको नाक के द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेड के द्वारा से नवाजा गया है, जो कि बहुत बड़ी उपलब्धि है इग्नू के लिए। और एक बात भी है, सारे जो नॉन टेक्निकल कैटेगरी के जो इंस्टीट्यूशंस है, उस कैटेगरी में हमारा नवाचार के लिए इग्नू को 2021 में सबसे अच्छा फर्स्ट रैंक भी पुरस्कार भी मिला था। वो बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारे लिए। और हमारे खासियत ये है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम जो है, जो शिक्षादान का जो माध्यम है, वो सिर्फ आपका प्रिंटेड टेक्स्ट के माध्यम से नहीं है, जो कि दूसरे यूनिवर्सिटीज़ करते हैं। हम मल्टीमीडिया जो टेक्नोलॉजी उसको हम यूज़ करते हैं। आजकल तो कोरोना के बाद हम ऑनलाइन में भी काफ़ी एक्टिव है। फेसबुक लाइव सेशन चलते हैं, गूगल मीट के चलते हैं, ये आपके स्वयं प्रभा चैनल चलते हैं, ज्ञान दर्शन के माध्यम से प्रोग्राम चलते हैं। हर तरह का जो माध्यम जो है शिक्षादान के लिए वो सबको यूज किया जाता है बच्चों तक पहुंचने के लिए।
जी
जी सर, जिससे कि आपने बोला कि जो दूरस्थ शिक्षा प्रणाली है, पहले का इग्नू और अभी के इग्नू में काफ़ी डिफरेंस आ गया है और आपने जैसा बोला कि फेसबुक के थ्रू और ऑनलाइन भी शिक्षा दी जा रही है, तो मैं जानना चाहूँगी सर कि क्या कुछ नई तैयारी चल रही है इग्नू में जो कि आने वाले समय में हमें देखने को मिलेगा?
आप बहुत अच्छा सवाल किया आपने। आ, जैसे कि कोरोना के काल में आपको याद होगा जब सारे universities, most of the universities in the country जो कि आ, कुछ नहीं कर पा रहे थे, तब इग्नू ने हमारा करीब उस पीरियड में पूरे देश में चालीस हज़ार के करीब हमारा लाइव सेशंस चले, फेसबुक के माध्यम से, गूगल के माध्यम से, आपके जूम के माध्यम से लाइव एंड ऑनलाइन सेशंस चले।
जी।
और सारे जो सिस्टम है हमारा, इवन बच्चों के लिए आपका ऑनलाइन प्रैक्टिकल सेशंस भी किए गए, ऑनलाइन आपका वाइवा किए गए, क्योंकि बच्चों को कोई पढ़ाई में कोई दिक्कत ना हो। और हमारे जो प्रोग्राम है, जो दो सौ अभी जो बताया था मैंने, दो सौ अट्ठासी प्रोग्राम है, दो सौ अट्ठासी में से चालीस से ज़्यादा प्रोग्राम को पूरा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए ओपन कर दिया गया। पहले क्या था कि भारत की सीमा के अंदर सीमित था, अभी ऑनलाइन प्रोग्राम होने के नाते तो क्या होता है कि अक्रॉस दी वर्ल्ड पृथ्वी माने विश्व के किसी भी कोने से लोग इसमें एडमिशन कर सकते हैं। हमारे अभी जो माननीय कुलपति है प्रोफेसर नागेश्वर राव और उनकी जो टीम जो है, समकुलपतियों का जो टीम है, माने बहुत एक्टिवली काम कर रही है सबके ऊपर। भारत सरकार के जो शिक्षा मंत्रालय के निर्देश के अनुसार काफ़ी बदलाव हम लोग हर चीज़ में कर रहे हैं। मतलब जैसे कि नए कोर्सेज करीब 50 कोर्स पिछले दो साल के अंदर 50 से ज़्यादा कोर्स हम जुड़े हैं, ऑनलाइन कोर्स कर दिए गए हैं। और आपका जो क्लासेस जो है पहले फिजिकल मोड में होता था, अभी बहुत सारे क्लासेस को ऑनलाइन कर दिया गया, क्योंकि हम नहीं चाहते कि बच्चों को जो दिक्कत हो फिजिकली ट्रैवल करना, ये सब जो है उसको रिड्यूस कर दिया गया है। और आपने आपको पता होगा 2020 में एक यूजीसी के जो ऑनलाइन एंड ओडीएल रेगुलेशंस आए थे, उसके तहत अभी दोनों जो ऑनलाइन मोड ऑफ एजुकेशन और जो डिस्टेंस मोड ऑफ एजुकेशन दोनों को अभी they are being merged, धीरे धीरे हम साथ साथ लिया जा रहा है दोनों को।
जी, ये बहुत ही बड़ी बात आपने बताया। और जैसे जैसे दिन आगे लगातार जो शिक्षा के कार्यप्रणाली आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे बदलाव भी और जो मॉडर्न तकनीक है वो इग्नू अपनाता जा रहा है। एक बात और यहाँ पर सवाल करना चाहेंगे, कौशल विकास की दिशा में भी इग्नू जुड़कर बेहतरीन काम कर रहा है, अपना योगदान दे रहा है। इसी के साथ जो एस सी, एस टी या फिर महिलाएं अल्पसंख्यक जो लोग हैं उनके लिए क्या विशेष प्रावधान जो सुविधाएं हैं इसके तहत दी जा रही है, उसके बारे में जरूर बताएं।
बहुत अच्छा आपने सवाल उठाया ये। आज जैसे कि कौशल विकास के बारे में आपने जिक्र किया, अभी ministry of skill development and entrepreneurship जो है उनके साथ एक समझौता हुआ है हमारा। उसके तहत जितने आपके जो N S T है, नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, I T I है, पी एम के के है, जन शिक्षण संस्थान है, वो सभी के साथ हमारा एक समझौता हुआ है। वहाँ पे जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनको कौशल के साथ साथ उनको उच्च शिक्षा का जो जैसे विकास हो पाए उस दिशा में हम काम कर रहे हैं। और हमारे बहुत सारे जो कोर्सेज, जो दो सौ अट्ठासी कोर्स मैंने बताया, उसमें बहुत सारे कोर्सेज आपका स्किल डेवलपमेंट ओरिएंटेड है। एक हमारा ऐसे भी ग्रेजुएशन प्रोग्राम डेवलप किया गया जो कि बी वोक प्रोग्राम है, बी ए वोकेशनल एजुकेशन का प्रोग्राम है, जिस जो कि आपका जो एंटरप्रेन्योरशिप के लिए जो लोग इंटरेस्टेड है वो लोग उसमें एडमिशन ले ले सकते हैं और अपना जो करियर जो स्टार्टअप वगैरह जो बनाना चाहते हैं लोग, उनके लिए काफ़ी मदद मिलता है उसमें।
जी सर।
और एक चीज़ हम बताना चाहेंगे, जैसे आपके वंचित श्रेणी के लोगों के लिए बोला आपने कि अभी हमारा तीन प्रोग्राम ऐसे है, बीएससी, बीकॉम एंड बीए, इन तीन प्रोग्राम में कोई एडमिशन अभी तो जैसे आपको पता है कि एडमिशन चल रहा है हमारा, 20 तारीख तक लास्ट डेट है, तो बीएससी, बीए एंड बीकॉम ये तीनों प्रोग्राम में कोई भी आपका अनुसूचित जाति या जनजाति का कोई स्टूडेंट लेना चाहेगा तो उसके लिए निःशुल्क नामांकन की व्यवस्था है। उसको छोड़ के पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में जो Bihar गवर्नमेंट के तरफ से दिया जाता है, वहाँ पे काफ़ी बच्चे उसका फ़ायदा ले रहे हैं, जो कि वंचित श्रेणी के लोग उसमें अप्लाई करते हैं। पिछले तीन साल में हमारा बारह हज़ार से ज़्यादा बच्चे उसको बेनिफिट लिए हैं। सिर्फ इक्कीस बाईस में सबसे ज़्यादा आठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे बच्चे लिए हैं बेनिफिट, जो कि हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। और गर्ल्स के लिए खास खास करके जो मुख्यमंत्री Bihar मान्यवर मुख्यमंत्री जो उनका जो स्कीम है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, जिसके तहत इग्नू के बच्चों को भी, इग्नू से जो बच्चे पास करते, ग्रेजुएशन पास करते, उनको भी उस स्कीम में बेनिफिट मिलता है।
जी।
सर, तो जिस तरीके से आपने बोला कि महिलाओं के लिए और ख़ासकर जो लाभ वंचित जो छात्र हैं उनको काफ़ी कुछ फ़ायदा होता है, तो सर सरकार किस तरीके से उनको सहायता करती है और किस तरीके से पहुंचती है उन तक? जैसे ग्रामीण क्षेत्र हो गए और ग्रामीण क्षेत्रों में इग्नू की जो शुरुआत हुई थी सर, वो इसके लिए ही थी कि जो शिक्षा प्रणाली है वो घर घर तक पहुंचे, तो किस तरीके से सहायता करती है सरकार?
हाँ, ये ये भी एक अच्छा आपने सवाल उठाया कि हमारा जो है जैसे जो स्टूडेंट पॉपुलेशन है उनका 72% हमारा रूरल एरियाज है।
जी।
हाँ, और जो स्टडी सेंटर जो हम जिसको हम आजकल शिक्षार्थी सहायता केंद्र बोलते हैं, पहले अध्ययन केंद्र बोलते थे, अभी शिक्षार्थी सहायता केंद्र बोला जा, बोला जाता है। आपके Bihar में ऑलमोस्ट हर कोने में हमारा स्टडी सेंटर उपलब्ध है। जैसे हमारा पटना के अधीन हमारा सत्रह जिले हैं और एक जिला को छोड़ के, नवादा को छोड़ के बाकी सारे जिले में हमारा स्टडी सेंटर्स या अध्ययन केंद्र हमारा उपस्थित है। और वहाँ पे बच्चों तक पहुँचाने के लिए इसीलिए हम ऐसे कोशिश करते हैं क्योंकि वहाँ पे कहीं के भी बच्चे पढ़ सकते हैं। और कोरोना के बाद अभी तो ये फ़ायदा हुआ, ऑनलाइन में बहुत सारे क्लासेस हो रहे हैं, जो जो प्रोग्राम में बच्चे कम रहते हैं तो सेंट्रली उनको काउंसलिंग किया जाता है। सेंट्रली मतलब दिल्ली हेडक्वार्टर से किया जाता है या रीजनल सेंटर, कुछ रीजनल सेंटर को जिम्मेदारी दिया गया है एक एक प्रोग्राम के लिए, उनको उस प्रोग्राम के लिए वो काउंसलिंग वहाँ ऑर्गेनाइज करते हैं। तो इसीलिए बच्चों को अभी कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं, कहीं पे भी बैठ के Bihar के या किसी देश के किसी भी कोने में बैठ के कोई भी कोर्स कर सकते हैं। हमारे रीजनल सेंटर के अंदर एक शिक्षार्थी सहायता केंद्र है जिसमें आपका 220 के करीब प्रोग्राम एक्टिवेटेड किया गया है। इसीलिए हम नहीं चाहते कि Bihar का बच्चा कहीं और कहीं जाए किसी प्रोग्राम को पढ़ने के लिए। कोई भी कोई भी प्रोग्राम पढ़ना चाहेगा, करना चाहेगा तो हमारा जो यहाँ पे जीरो फाइव जीरो जीरो जो सेंटर है वहाँ पे वो कर सकता है। और मैं खुशी के साथ आपको बताना चाहूँगा कि चार हज़ार बच्चे वहाँ पे शिक्षारत हैं हमारा जो स्टडी सेंटर के अंदर, सिर्फ हमारे अंडर। और पिछले साल हमारा 2022 में कोरोना के बावजूद हमारा टोटल एनरोलमेंट सत्तर हज़ार पार कर गया था।
जी, ये बहुत ही बड़ी बात आपने बताया, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों की बात हो रही है और ग्रामीण परिवेश की बात करें तो वहाँ का जो माहौल है थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि गांव की जो महिलाएं होती हैं ज़्यादा दूर दराज जाना पसंद नहीं करती हैं, रेगुलर कॉलेजेस नहीं जा पाती हैं।
हाँ,
अगर पुरुषों की बात की जाए, युवाओं की बात की जाए तो उनके साथ भी कुछ टर्म एंड कंडीशन लागू होता है। वैसे वैसे माहौल में अगर इग्नू उनके पास जाता है तो आपने भी जैसा बताया कि आपने गांव के दूर दराज इलाकों में जाकर घूम घूम कर खूब प्रचार भी किया है, शिक्षा को लेकर जागरूकता अभियान भी चलाया है, तो कितना उसका बेनिफिट जो है उसका मिला है, क्या अनुभव आप बताना चाहेंगे, कितनी भागीदारी खासतौर पर ग्रामीण महिलाओं की देखने को मिली है इग्नू में?
ये ये और एक अच्छा सवाल आपने किया है। जैसे मैं कह रहा था कि वंचित श्रेणी लोगों के लिए काफ़ी काम करता है इग्नू, और हमारे जो इग्नू के जो स्टूडेंट पॉपुलेशन पैंतालीस, चालीस से पैंतालीस परसेंट जो है वो महिलाएं हैं।
तो ये इसमें 72 परसेंट आपके ग्रामीण महिला है।
जी।
और एक चीज़ आपको शायद पता होगा, न्यूज़पेपर में भी निकला था, हमारा जीविका जो संस्था है, जीविका संस्था जो कि ग्रामीण महिलाओं के लिए काम करती है, उनके साथ ऐसे तो समझौता नहीं हुआ है, लेकिन उनके जो करोड़ों महिला जो है उनके सदस्य है, उनके लिए हमें हमारे साथ एक आलोचना हुई है और हम लोग उसको आगे बढ़ाना चाहेंगे। उनके जो भी जहाँ जहाँ पे भी आपका अवेयरनेस जागरूकता अभियान चलाते हुए हमें बुलाते हैं और हम जाते हैं उनके उनके वहाँ तक, उनके तक पहुँचाने के लिए इग्नू को कोशिश करते हैं हम।
सर ये तो बहुत अच्छी पहल है इग्नू की तरफ से और सरकार की तरफ से भी, क्योंकि ये केंद्रीय विश्वविद्यालय है। सर अगर शिक्षा की बात की जाए तो शिक्षा तो ग्रामीण तक पहुंच रहा है। अ, ये एक मिथ है सर कि अ, जो इग्नू से या डिस्टेंस एजुकेशन होता है, दूरस्थ शिक्षा प्रणाली, उसमें प्लेसमेंट नहीं होता है। तो ये सर मैं आप मैं जानना चाहूँगी और हमारे दर्शकों को भी प्लीज़ बताएं कि ये जो ये जो मिथ है ये कहाँ तक सही है और प्लेसमेंट अगर होता है तो किस तरह की व्यवस्था है?
ये ये और एक अच्छा पहलू अपने ये जागरूक किया कि अभी जो प्लेसमेंट जो है हमारा इग्नू में हेडक्वार्टर्स में एक कैंपस प्लेसमेंट सेल है, तो वहाँ के उसके तहत क्या किया जाता है कि रेगुलर में रेगुलरली एक एक माने व्यवधान में, समय के व्यवधान में अलग अलग प्रोग्राम के लिए एक्टिवेट माने आपका प्लेसमेंट ड्राइव का ऑर्गेनाइज किया जाता है।
जी।
कुछ ही दिन पहले B B A R L programme के लिए किया गया था, तीन चार दिन पहले। अभी एक हमारा माननीय कुलपति जी और हमारे जो समकुलपति प्रोफेसर महापात्रा जो कि हमारा regional centre regional services division की जो समकुलपति है, उन दोनों ने एक नया पहलू शुरू किया है कि जितने आपका जो विद्यापीठ है, अलग अलग विद्यापीठ को लेके हर संडे को हर संडे को चार से छः बजे तक दो घंटे का एक एलुमनी मीट रखा गया। एलुमनी मीट में क्या होता है कि जो जो प्रोग्राम के जो लर्नर्स जो है अच्छे अच्छे पोजीशन में बैठे हैं वो सब आके वहाँ जुड़ते हैं। उनके माध्यम से बच्चों तक, बच्चों का जो करियर प्लेसमेंट है, नेटवर्किंग का माने प्रावधान किया जाता है, सो that कि जो अभी जो बच्चे उसी प्रोग्राम में जो पास करते हैं, मान लीजिए कोई एमबीए का है, कोई कैपजेमिनी में बैठा है, कोई आपका आईबीएम में बैठा है, तो डेफिनेटली हम चाहेंगे कि उनका मदद लेके हमारे बच्चों को प्लेसमेंट किया जाए। तो नेटवर्किंग का जो सिस्टम है अभी डेवलप किया गया, हर संडे को हमारा अलग अलग प्रोग्राम को लेके ही किया जाता है। और कैंपस प्लेसमेंट दिल्ली में तो एक्टिव है, हम भी अपने लेवल पे भी कोशिश करते रहते हैं। कभी अभी दो दिन पहले हम कॉम्फेड में गए थे, वहाँ पे जनरल मैनेजर साहब से मिले थे हम, और उनको हम रिक्वेस्ट किए कि हमारा जो diploma in dairy technology programme है उसके लिए जो उनका जो प्लेसमेंट होगा आगे, उसको हमारे बच्चों को माने शामिल करने के लिए हम अनुरोध किए हैं उनको।
अभिलाष जी, आपसे हम जानना चाहेंगे कि इग्नू की अभी तक की उपलब्धियां, खासकर जो Bihar रीजन है, उसकी उपलब्धियों के बारे में कुछ बताना चाहेंगे?
धन्यवाद। आ, पहले तो इग्नू की उपलब्धियां के बारे में जो आप बताएं, मैं तो थोड़ा सा इशारा कर चुका हूं कि दो प्रोग्राम से शुरू हुआ था इग्नू, आज आपका दो सौ अट्ठासी प्रोग्राम है।
जी।
दूसरी बात, चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी स्टूडेंट थे पहले ईयर में।
जी।
अब ये हमारा एलुमनी को मिला के 73 मिलियन, मतलब अड़तीस लाख हमारे मैंने एटी थर्टी एट मिलियन हमारा एलुमनी है और पैंतीस लाख जो है, सॉरी पैंतीस मिलियन जो है वो है आपका एग्जिस्टिंग है, मतलब टोटल मिला के 73 मिलियन हो गया।
जी।
ये हो गया। अभी आते हैं पटना में। पटना का हमारा 1991 में शुरू हुआ था रीजनल सेंटर पटना। बीच में इसको तोड़ के और तीन रीजनल सेंटर बना दिए गए, एक दरभंगा में, एक सहरसा में और आपका भागलपुर में। और अभी आज तब से आज तक टोटल सारे रीजनल सेंटर मिलके मुझे लगता है कि not less than ten lakhs, दस लाख से ज़्यादा लोगों को हमने हमने शैक्षिक सशक्तिकरण के लिए एक रास्ता दिए। और अभी भी हमारा एडमिशन बहुत अच्छा चल रहा है। लास्ट ईयर जैसे मैंने बताया आपका सत्तर हज़ार हम पार कर लिए थे, जो कि 2018 में जब हम ज्वाइन किए तब ये 2017 में हमारा एडमिशन था तैंतीस हज़ार सात सौ छत्तीस कुछ था। अभी पिछले साल ये सत्तर हज़ार पाँच सौ पंचानवे हो गया। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। और एक बात हम बताना चाहेंगे, रीजनल सेंटर को जैसे मैंने कहा 91 से शुरू हुआ है, thirty two year, thirty second year चल रहा है।
जी।
पहली बार लास्ट ईयर हमें पिछले नवंबर को जो हमारा यूनिवर्सिटी का स्थापना दिवस जो है उस दिन हमें सर्वोत्तम क्षेत्रीय केंद्र का पुरस्कार मिला था, जो कि बहुत बड़ी उपलब्धि है रीजनल सेंटर के लिए। उसके साथ साथ हमारा अभी जो क्या है ना, पहले Bihar के बच्चों को इधर उधर भागना पड़ता था कोर्सेज चला मैंने करने के लिए। अभी जैसे मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था, हमारे रीजनल सेंटर के अंदर एक स्टडी सेंटर हमने शुरू किया जिसमें आपका 220 से ज़्यादा प्रोग्राम हम रखे हैं, तो बच्चों को कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रहा है। और जो बंदियों के लिए, बंदियों के लिए 2018 से हमने जो मुहिम शुरू किया था वो भी बहुत अच्छा फल दे रहा है हमें, क्योंकि आठ सेंटर हमारा पटना के अंडर हमारा आठ सेंटर है ऐसे, जो कि मिथिलेश मिश्रा जी जो आईजी प्रिजन्स थे उनके पीरियड में हमने शुरू किया था। बेऊर जेल का जो सेंटर था उसको हमने रिवाइव किया। बाकी आपके सासाराम में, गया में, आपके हाजीपुर में, प्लस आपका जमुई में, ऐसे करके आठ सेंटर में हमने शुरू किया और अच्छा भी रिस्पांस मिल रहा है। हर साल आपका एक हज़ार दो हज़ार से करीब कैदी उसमें लाभ लेते हैं। और आपका जो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर जो है उनके लिए भी Bihar सरकार के जो स्वास्थ्य विभाग के साथ ministry of health government of India का एक समझौता हुआ है, उसके तहत कम C C H certificate in community health programme है, वो भी हमारा चल रहा है। करीब उसके लिए भी पंद्रह सेंटर है हमारा पटना के अंदर, उसमें भी एक हज़ार से ज़्यादा लोगों को प्रशिक्षित दिया जाता है। ऐसे बहुत सारे उपलब्धियां हैं, उसको गिनेंगे तो हाँ। और एक है, अभी शायद भारत में पहला यूनिवर्सिटी होगा या वर्ल्ड में भी हो सकता है।
जी।
इग्नू हमारा हमारा माननीय कुलपति की इनिशिएटिव के वजह से इग्नू शायद अकेला यूनिवर्सिटी है जो कि 12 भारतीय भाषा में एनईपी में जैसे आप लोगों को पता है कि आपका लोकल लैंग्वेज या मदर टंग को माने ध्यान देने के लिए कहा गया है, तो हमारा 12 रीजनल लैंग्वेज में स्नातक स्तर में पढ़ाई हो रहा है, जो कि स्वयं प्रभा चैनल है एक हमारा, जो कि भारत सरकार की ही है वो।
जी।
तो उसका जो नेशनल कोऑर्डिनेटर का जिम्मा इग्नू को दिया गया, सतारह से बीस नंबर चैनल के माध्यम से इसको प्रसारित किया जाता है। इग्नू को उर्दू भाषा में पढ़ाई माने शिक्षादान कराने के लिए जिम्मेदारी दी गई है। हिस्ट्री, साइकोलॉजी और एनवायरनमेंट स्टडीज़ ऐसे करके उसमें 110 के करीब हम क्लास ऑलरेडी कर चुके हैं। और पिछले दिसंबर से हम लोग एमबीए में भी लाइव सेशन शुरू किया। लाइव सेशन का मतलब है अभी Bihar से हमारा अपना एक स्टूडियो है, यहाँ पे स्वयं प्रभा स्टूडियो हमने बनाया है। इस स्टूडियो से पूरे वर्ल्ड में उस चैनल स्वयं प्रभा चैनल को जो एक्सेस कर पाते हैं, पूरे वर्ल्ड में कोई भी कहीं पे भी इग्नू के प्रोग्राम को देख सकता है जो यहाँ से लाइव हो रहा है। तो वो बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारे लिए वो।
जी, ये बहुत ही बड़ी बात इन्फॉर्मेशन आपने बताया। और इकतीस सालों के इतिहास में इग्नू ने कई सफ़र तय किए और कई सारी जो उपलब्धियां हैं।
नहीं, इग्नू इग्नू ये रीजनल सेंटर पटना की इकतीस साल की है और इग्नू के इतिहास है अड़तीस साल हो गया।
जी, रीजनल सेंटर पटना की बात की जाए तो जी हाँ, ये बहुत ही बड़ी उपलब्धियाँ हैं और पटना में तो ये बत्तीसवां साल ये चल रहा है।
हाँ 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 राइट राइट हाँ।
तो ये जानना चाहिए क्योंकि इग्नू नेशनल लेवल का तो ये एक इंस्टीट्यूट है, तो जब युवा छात्र इससे जुड़ते हैं तो इसका क्या बेनिफिट वो उठा पाते हैं, क्योंकि ये राष्ट्रीय स्तर पर इसकी पढ़ाई होती है, डिग्री है, तो इसका क्या बेनिफिट उन छात्रों को मिल पाता है?
आ, दूसरे मुक्त विश्वविद्यालय से इग्नू का जो डिफरेंस जो वही है वो उसमें क्या होता है कि उनका परिसीमा सीमित रहता है। जैसे कि आ, कोई भी स्टेट का जो ओपन यूनिवर्सिटी है मुक्त विश्वविद्यालय उनका तो उसमें क्या होता है उनका परिसीमा स्टेट के दायरे के अंदर वो सीमित रहता है। लेकिन इग्नू में कोई एडमिशन करे तो उसको क्या है तो सिर्फ नेशनल नहीं कहेंगे इंटरनेशनली भी वो कहीं पे भी मूव कर सकता है। मान लीजिए आप यहाँ पे इग्नू में एडमिशन लेते हैं तो कल आपको कहीं मुंबई में या कोलकाता में कहीं पे जॉब लग जाता है या कोई लड़की किसी का शादी हो जाता है या कोई जगह चेंज करना पड़ता है या कोई किसके गार्डियंस का ट्रांसफ़र हो जाता है, किसी भी कारण के वजह से एक ईमेल डाल देगा स्टूडेंट तो उसको 24 फोर आवर्स के अंदर उसका study centre regional centre change हो जाता है। वो एक पॉइंट है। दूसरी बात जो कि कोरोना के टाइम पे बच्चों को काफ़ी फ़ायदा हुआ इग्नू के नाते, वो कि इग्नू में इग्नू के बच्चे जो दिल्ली में पढ़ाई करते थे, कोई बेंगलोर में जॉब में थे, कोई हैदराबाद में जॉब में थे, जो जहाँ पे भी थे वो सब आके यहाँ पे पटना में वो कन्फाइंड थे, वो अपने घर में, वो लोग इग्नू में एग्ज़ाम देना चाहे। मैं और एक चीज़ आपको बताना भूल गया कि शायद इग्नू अकेला यूनिवर्सिटी है जो कि फेस टू फेस मोड में आपका कोरोना टाइम में एग्जामिनेशन कंडक्ट किया था और राइट टाइम पे रिजल्ट निकाल दिया था।
वाह।
ये बहुत बड़ी बात है
सर ये बहुत बड़ी
हाँ,
छात्रों के लिए भी।
बात है। जी सर, ये बहुत गर्व की बात है कि इग्नू इस तरीके से काम कर रहा है और देश क्या विदेश में भी इग्नू के सेंटर्स हैं और जो छात्र हैं उनको लाभान्वित कर रहा है। सर इससे एक और चीज़ मैं पूछना चाहूँगी कि इग्नू इतना कुछ कर रहा है लेकिन अभी भी ये मिथ है कि लोगों को ये लगता है कि जो डिस्टेंस एजुकेशन होता है, दूरस्थ शिक्षा प्रणाली, उसमें आप अगर आप डिग्री लेते हो उसके बाद आप ऐसे जो एग्ज़ाम्स होते हैं बीपीएससी, यूपीएससी, बैंकिंग से रिलेटेड जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो उसके लिए सक्षम नहीं होते हैं। तो ये कहाँ तक सर सही है और जो जो हमारे दर्शक हैं उनको भी बताएं सर इसके बारे में।
ये भी बहुत सारे लोगों के मन में एक संशय है कि दूरस्थ शिक्षा से जो शिक्षा प्राप्त किया जाता है वो दूसरे शिक्षा के माने समकक्ष या माने समतुल्य नहीं रहता है। ऐसे कुछ नहीं है, क्योंकि यूजीसी ने अभी अभी एक ऑर्डर निकाले है। ऑर्डर क्योंकि हमारा ये इंटरव्यू चल रहा है तो यहाँ तो हम दिखा नहीं सकते, वो वो उस ऑर्डर में क्लियरली लिखा हुआ है कि आपका दोनों माध्यम से जो डिग्री लिया गया दोनों का आपका मान्यता सेम ही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और एक बात हम कहना चाहेंगे, इग्नू से कोई डिग्री जो है सिर्फ भारत में नहीं, जैसे आप बताए अभी इंटरनेशनली कहीं पे भी लेके जाएंगे इग्नू की डिग्री को वो होता है।
जी।
और जो बोले कि वो बैंकिंग हो गया, सिविल सर्विसेज हो गया, उस समय तो इग्नू के बच्चे पूरा माने हर दिन क्वालिफाई करते हैं, क्योंकि इसी के लिए बच्चे जो अभी क्या है कि आपके जो यूपीएससी बीपीएससी के तैयारी के लिए almost every student every student वो क्या करते हैं, इग्नू के मटेरियल को अपना आधार मान के उसको वो तैयारी करते हैं, क्योंकि उसमें इतना नटसल में इतना बढ़िया, हमारे तो मैं कहूँगा कि हमारे जो study material they are the best in the world.
जी।
एक बार 2010 में यूनेस्को के द्वारा हमें सबसे अच्छा स्टडी मटेरियल के लिए हमें पुरस्कार भी मिल चुके हैं। और हम अभी भी कहेंगे, अभी भी कहेंगे कि कोई भी हमारा प्रोग्राम उठा लीजिए, वहाँ का जो मटेरियल्स है उसके साथ तो कोई तुलना नहीं है किसी का, मैं तो वही मानूंगा।
जी, एक बात ये भी जानने को मिली, मतलब कि पहले से भी हम जाने क्योंकि इग्नू एक राष्ट्रीय स्तर पर एक ऐसा शिक्षण संस्थान, यानी कि रेगुलर और कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स ये जो होता है इसमें भी कोई फ़र्क नहीं है फ़िलहाल इग्नू की अगर भी बात की जाए तो। आ, कई तरह के जो समझौते हैं या फिर आपने बताया कि कौशल विकास के तहत भी कई तरह के जो कार्यक्रम हैं वो से जुड़े हुए हैं, जीविका के साथ भी जुड़े हुए हैं। एक और जिक्र करना चाहेंगे यूनिसेफ, उसके साथ भी समझौता आपका हुआ है। इस समझौते समझौते के तहत किस तरह के जो कार्यक्रम है वो चलाए जा रहे हैं, ज़रूर इसके बारे में बताइए।
बहुत अच्छा आपने सवाल किया। इग्नू के यूनिसेफ के साथ दो समझौता किए इग्नू ने। एक तो है आपका एक प्रोग्राम डेवलप किया जा रहा है early childhood care and education करके प्रोग्राम, सर्टिफिकेट लेवल का प्रोग्राम डिजाइन किया। जैसे आपको पता है कि एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में उसके ऊपर बहुत काफ़ी ध्यान दिया गया है, वो एक है। दूसरी बात, एक करियर अवेयरनेस प्रोग्राम जो है वर्ल्ड में कोई भी उसको देख सकता है, यूट्यूब में उसका सारे पुराने वीडियो सब अवेलेबल है। सत्रह जनवरी से एक हमारा सेशन शुरू हुआ जो कि हर ट्यूजडे को, हर ट्यूजडे को ग्यारह से बारह बजे तक एक घंटे का प्रोग्राम है, वो आपका लाइव चलता है, वो तो कोई भी देख सकता है उसको, यूनिसेफ उसको कर, करता है तो आपने इग्नू के बच्चों के लिए, but anybody across the world can take benefit of this program.
और एक हम बताना चाहेंगे, हम उपलब्धि जब बताने के टाइम पे हम भूल गए थे, डिफेंस फोर्सेस के साथ भी इग्नू का एक समझौता हुआ है। अग्निवीर का तो नाम आप लोगों ने सुना होगा। अग्निवीर जो एडमिशन माने जो जिनका ये होता है रिक्रूटमेंट होता है डिफेंस फोर्सेस में, उनकी नॉलेज एंड स्किल दोनों को साथ साथ देने के लिए इग्नू का जो एक बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम डिजाइन किया जा रहा है, अभी अभी कुछ दिन पहले 12 जनवरी को उसका एमओयू हुआ था हमारा, तो उसके तहत इनको एक बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम दिया जाएगा जिसमें कि आपका नॉलेज एंड स्किल बोथ ज्ञान और कौशल दोनों को इंटीग्रेट करके उनको दिया जाएगा, सो that कि जब वो कंप्लीट करके निकलेंगे बाहर तो बाहर किसी भी जॉब में किसी भी सेक्टर में वो अपने एम्प्लॉयबिलिटी अपना रोजगार वो ढूंढ सकते हैं।
तो मतलब कहा जा सकता है सर कि एक छात्र को पूरी तरीके से तैयार किया जा रहा है कि वो आगे अपने आने वाली ज़िंदगी में लड़ सके और जी सके।
राइट,
तो सर अगर बात की जाए जो कोर्सेज़ के बारे में, तो कौन ऐसे जो प्रोफेशनल कोर्सेज़ होते हैं, तो इग्नू में किस तरीके के प्रोफेशनल कोर्सेज़ कराए जाते हैं और वो करियर पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरीके से आप लोग उसको आगे लेके जाते हैं?
अच्छा आपने सवाल किया। जब करियर की बात हम कर रहे हैं तो मेनली तो आपके जो इग्नू के कोर्सेज जिसके लिए माने इग्नू जाना जाता है, एक आपका हो गया कंप्यूटर बेस्ड कोर्सेज और आपका मैनेजमेंट कोर्सेज।
जी।
मैं इन दोनों से पहले शुरू करूंगा, बाकी तो बहुत सारे कोर्सेज हैं। एक जैसे कि मैनेजमेंट कोर्सेज पहले हमारा क्या था, एक ही एमबीए था। अभी क्या हुआ कि एमबीए को अभी पांच एमबीए कर दिया गया। एमबीए जनरल हो गया आपका, एमबीए मार्केटिंग मैनेजमेंट, अब एमबीए आपका finance management, MBA HR and MBA operation management, ऐसे करके पांच एमबीए हो गया। और ये आपका ऑनलाइन में कोई भी कर सकता है, ऑनलाइन एमबीए ऑनलाइन भी अवेलेबल है हमारा, एमबीए एंड एमसीए दोनों ऑनलाइन अवेलेबल है। ऑनलाइन मतलब जैसे आपको कह रहा था मैं, इंटरनेशनल ऑडियंस को रीच आउट करने के लिए उसको किया गया है, तो एक बहुत बड़ी चीज़ है, तो कोई भी कहीं से कर सकता है।
जी। जी।
और एक चीज़ है, एमबीए में अभी एडमिशन करने के लिए एंट्रेंस हटा दिया गया। जो भी कोई आपका अपना एलिजिबिलिटी कंडीशन जो फुलफिल करता है वो एमबीए पे एडमिशन कर सकता है। एमसीए भी ऑनलाइन कर दिया गया हमारा, बीसीए भी ऑनलाइन कर दिया गया। कोरोना के बाद ये सब हम लोगों ने सीखा है। तो ऑनलाइन करने का मेन मकसद ये है, बच्चों को जैसे हम लोग बात कर रहे थे, किसी भी कोने से कोई भी उसको कर सकता है। और उसको छोड़ के आपका इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी में भी कोर्स है, आपका एंटरप्रेन्योरशिप में कोर्स है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में कोर्स है, और रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर कोर्स है हमारा, आपका कंडीशनिंग के ऊपर कोर्स है, एनवायरनमेंट साइंस के ऊपर कोर्स है। ऐसे कोई भी एरिया, जैसे आप कह रहा था मैं, किसी ऐसे कोई एरिया नहीं है जिसमें इग्नू के हमारे कोर्सेज नहीं है।
जी बिल्कुल। Dr. Abhilash Nayak जी, 2018 से आप इग्नू में कार्यरत हैं और आपके कार्यकाल में कई बार उपलब्धियां यहाँ पर मिली हैं, जैसा कि आपने बताया कि मतलब कि बेस्ट रीजनल सेंटर का अवार्ड पुरस्कार इसे सम्मानित किया गया। हम आगे की बात करना चाहेंगे, भविष्य का रोड मैप आप क्या देखते हैं, क्या करना चाहते हैं पटना के लिए इग्नू से जुड़कर?
जैसे अपने सही आपने बताया कि हमारे जो पीरियड में काफ़ी हम लोगों ने काम किया है।
मैं तो अकेला मैं नहीं कहूँगा because it's a team work. कभी भी बेस्ट रीजनल सेंटर का अवार्ड मिला, बेस्ट रीजनल डायरेक्टर का अवार्ड नहीं है, वो रीजनल सेंटर की अवार्ड है। पूरे टीम का जो है काफ़ी मेहनत करते हैं मेरे team. I am very lucky कि मेरे ऐसे टीम मिला है। तो हमारा मेन तो रहेगा कि जैसे रीजनल रीजनल सेंटर को बेस्ट रीजनल सेंटर का जो अवार्ड मिला ये चलता रहे, हर साल हमें मिलता रहे मिलता रहेगा और नया प्रोग्राम्स हम करना चाहेंगे। और एक जो मेरा जो मकसद है एग्रीकल्चरल प्रोग्राम के ऊपर हम ध्यान देना चाहेंगे, क्योंकि Bihar एक कृषिभित्तिक राज्य है जहाँ पे कि हमारे फार्मर श्रेणी के लोग, कृषक श्रेणी के लोग बहुत ज़्यादा रहते हैं, उनके लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। हम चाहेंगे कि हमारे जो कृषि विज्ञान केंद्र में उस सब का चलाएंगे। एक ये हो गया। दूसरी बात, हमारा स्टडी सेंटर हम चाहेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में स्टडी सेंटर को और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी सेंटर हम एस्टेब्लिश करेंगे। नवादा में जो सेंटर हमारा छूट गया, जो आपको बता रहा था, नवादा में सेंटर हम जल्दी से जल्दी एस्टेब्लिश करेंगे। नवादा डिस्ट्रिक्ट में कोई सेंटर नहीं है। अभी टॉप टेन से हम लोग टॉप फाइव में आए। हम चाहेंगे कि टॉप तीन या चाहेंगे तो टॉप वन में रहने के लिए, क्योंकि बहुत Bihar में काम करने के लिए बहुत मौका है, बहुत कुछ हम कर सकते हैं।
ये जो क्वेश्चंस है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हम लोग जानना चाहेंगे। जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उस पर इग्नू किस तरीके से काम कर रहा है?
बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है एन ई पी दो हज़ार बीस, उसमें इग्नू को बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है शिक्षा मंत्रालय ने। यूजीसी एंड इग्नू को दोनों को एक जिम्मेदारी दी गई है कि पंद्रह लाख टीचर को इसमें प्रशिक्षित करने का, ओरिएंटेशन देने के लिए। पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को ये शुरू हुआ। अब तक पचास हज़ार के करीब टीचर को ऑलरेडी हम ट्रेनिंग दे के उनको सर्टिफाई कर चुके हैं। तो पंद्रह लाख Bihar में उसमें से करीब उनतीस हज़ार टीचर है, उनको सबको हम टारगेट लेके चल रहे हैं। तो सारे प्रिंसिपल, सारे वाइस चांसलर सबको हमने रिक्वेस्ट किया है, तो अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। लेकिन अभी उसमें और भी काम हमें करना है। और एक अभी पिछले फरवरी एक को vice chancellors, administrators, registrar, dean, principal और एजुकेशन में कोई भी इंटरेस्ट लेने वाले, उनके लिए एक नया कोर्स लॉन्च किया गया है, जो कि स्वयं प्लेटफॉर्म, स्वयं तो आपको पता होगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का एक प्लेटफॉर्म जहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज लोग करते हैं, वहाँ पे भी एक कोर्स दो क्रेडिट का एक कोर्स लॉन्च किया गया। वो एक महीना का है, एक महीना का कोर्स वो कर सकते हैं, करके चालीस परसेंट कोई मार्क लाता है at the end of the period तो उनको सर्टिफिकेट दिया जाएगा कंप्लीशन का, और जो नहीं कर पाते, एग्जाम नहीं दे पाएंगे किसी भी कारण के वजह से, उनको अवेयरनेस सर्टिफिकेट मिलेगा। लेकिन जो टीचर का जो कोर्स है वो सिर्फ छः दिन का कोर्स है, प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, और छत्तीस घंटे का कोर्स है, वो वो अपना अपने लेवल पे ऑनलाइन कोर्स है, वो करके वो कर सकते हैं। वहाँ पे भी थर्टी परसेंट एंड सेवेंटी परसेंट का उसका असेसमेंट होता है। वहाँ पे जो लोग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लाएंगे मार्क एवरेज में, उनको सर्टिफिकेशन दिया जाता है। छः दिन का कोर्स है, लेकिन नौ दिन एक्सटेंडेबल है। हम सबको रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि समर्थ पोर्टल में जाए एंड स्वयं पोर्टल में जाए, दोनों कोर्स में जो भी जिसके लिए एलिजिबल है उसके लिए एडमिशन ले। धन्यवाद।
जी चलिए, बहुत अच्छी जानकारी और इग्नू को लेकर अवेयरनेस से भरी और यहाँ पर शिक्षा को लेकर कई तरह की जो जानकारियाँ हैं आपने दी, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आपका। बहुत बहुत शुक्रिया Dr. Abhilash Nayak जी।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज का हमारा कार्यक्रम का अंक Bihar-Bihan आपको कैसा लगा खत लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा। और खत लिखने के लिए उठाए कागज़ और कलम और लिखिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar-Bihan, निदेशक डीडी Bihar दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at rate Gmail dot com.